तो राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने रविवार देर रात अंतिम सातवीं सूची जारी कर दी। वहीं भाजपा ने भी अपनी छठी और आखिरी सूची जारी कर दी। तो पहले कांग्रेस की बात कर लेते हैं तो इसमें पार्टी ने बाकी बची इक्कीस सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान किया है। इस सूची में तेरह प्रत्याशियों को बदल दिया गया है, जिनमें दो मंत्री भी शामिल हैं। हालांकि शांति धारीवाल को कोटा उत्तर से टिकट दे दिया गया है। वहीं आला कमान आ, कौन आला कमान वाले बयान को लेकर धारीवाल के टिकट पर संकट के बादल मंडरा रहे थे और इससे पहले शनिवार को पी एच डी मंत्री महेश जोशी का टिकट पार्टी आला कमान ने काट दिया था। झोटवाड़ा से कृषि मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक लालचंद कटारिया की जगह अभिषेक चौधरी को टिकट दिया गया है। लालचंद कटारिया ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया था। एक अन्य कैबिनेट मंत्री हेमा राम चौधरी का टिकट काटकर गुड़ा मालानी विधानसभा सीट से कर्नल सोनाराम को टिकट दिया गया है। वहीं कर्नल सोनाराम ने रविवार को ही भाजपा छोड़कर कांग्रेस का हाथ थामा था। वहीं खेतड़ी से मनीषा गुर्जर को भी कांग्रेस के पूर्व मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह की जगह टिकट मिला है। मनीषा गुर्जर प्रधान है और वो रविवार को ही भाजपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुई थी। कांग्रेस की आखिरी सूची में पायलट खेमे के विधायक पी आर मीणा का टिकट कट गया है और उनकी जगह टोडा भीम से घनश्याम मेहर को टिकट दिया गया है। वहीं धोद से कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक परसराम मोरदिया का टिकट भी काट दिया गया है और उनकी जगह जगदीश डोंडिया को प्रत्याशी बनाया गया है। भारी विरोध के बाद भी आ, कामा से जाहिदा खान को रिपीट किया गया। जाहिदा के विरोध में कई नेता ए आई सी सी के बाहर धरने पर भी बैठ गए थे। जाट हार्टलैंड नागौर जिले में इस बार मिर्धाओं के बीच घमासान देखने को मिलेगा। नागौर सीट से कांग्रेस ने हबीबुर रहमान का टिकट काटकर हरेंद्र मिर्धा को चुनावी मैदान में उतारा है। वहीं खींवसर से सवाई सिंह की जगह तेजपाल मिर्धा को लाया गया है और इससे पहले कांग्रेस यहां रिचपाल मिर्धा और भाजपा ज्योति मिर्धा को टिकट दे चुकी है। वहीं राजस्थान में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपनी छठी और अंतिम लिस्ट जारी कर दी। इस लिस्ट में तीन प्रत्याशियों के टिकट फाइनल किए गए हैं। बीजेपी ने बाड़मेर से दीपक कड़वासरा, बाड़ी से गिरिराज सिंह मलिंगा और पद पचपदरा से अरुण मरा मराराम चौधरी को टिकट दिया है। बीजेपी की ये लिस्ट इसलिए खास है क्योंकि इसमें कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा को भी टिकट दिया गया है। बीजेपी ने उन्हें बाड़ी से ही मैदान में उतारा है। वहीं बीजेपी की छठी लिस्ट जारी होने के बाद अब राजस्थान की पूरी दो सौ सीटों पर पार्टी ने कैंडिडेट जारी कर दिए हैं। आपको बता दें, राजस्थान में विधानसभा की कुल दो सौ सीटें हैं। इससे पहले रविवार को ही पार्टी ने पंद्रह उम्मीदवारों के नाम के साथ अपनी पांचवी लिस्ट जारी की थी और इस लिस्ट में बीजेपी ने कोलायत से टिकट बदल दिया था। यहां पहले पार्टी ने दिग्गज नेता देवी सिंह भाटी की पुत्रवधू पूनम कंवर को टिकट दिया था, लेकिन बाद में उनकी जगह देवी सिंह भाटी के बेटे अंशुमान सिंह माफ कीजिएगा, देवी सिंह भाटी के पोते अंशुमान सिंह भाटी को प्रत्याशी बनाया गया है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।